नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस प्रोग्राम में मैं Aryan Viswakarma आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, corrective action, preventive action ये आप लोगों को तो पता ही होगा, यानी कि capa क्या होता है पता है, लेकिन क्या आपको पता है कि paca क्या होता है और capa और paca में क्या डिफरेंसेस है, कहां पर हम capa का इस्तेमाल करते हैं और कहां पर हम paca का इस्तेमाल करते हैं या होता है, ठीक है ना। तो इसको हम क्लियर करेंगे इस वीडियो में। लेकिन प्रोग्राम को शुरू करने से पहले सारे नए व्यूअर्स को मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ नया सीखने का और आगे बढ़ने का मौका मिले। और हाँ, हमारे Online training कम सर्टिफिकेशन प्रोग्राम का और हमारी consultancy सर्विसेज का बेनिफिट जरूर उठाएं। हमारे वेबसाइट www.qualityhubindia.com को जरूर विजिट करें और हमारे ऐप को एंड्रॉयड के स्टोर से या एप्पल के स्टोर से आप डाउनलोड करके हमारे ऑनलाइन courses को एक्सप्लोर करना ना भूलें। चलिए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, हम जानेंगे कि capa क्या होता है और paca क्या होता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले समझते हैं capa क्या होता है, थोड़ा इसको रिवाइज कर लेते हैं, फिर उसका जानेंगे कि paca क्या होता है और कैसे और कहां पर हम paca का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो पहले समझते हैं capa क्या होता है। तो दोस्तों, अगर हम लोग capa की बात करते हैं, फुल फॉर्म तो पता ही है आपको, corrective action और Preventive Action, जिसे हम शॉर्ट में इंडस्ट्री में टिपिकली capa कहते हैं। यानी कि अगर कस्टमर कंप्लेन आता है, इंटरनल रिजेक्शन होती है, तो ब्रेकडाउन होता है, कुछ भी इश्यू होता है, तो हम टिपिकली capa की बात करते हैं, जिसमें कि हम corrective action लेते हैं और Preventive Action लेते हैं। दोनों तरह के एक्शन लेना जरूरी होता है, ठीक है ना। तो क्या होता है सीए, corrective action, और क्या होता है पीए, Preventive Action, इसको थोड़ा समझ लेते हैं एग्जाम्पल से। तो दोस्तों, अगर corrective action की अगर हम बात करते हैं तो इसका डेफिनेशन हो जाएगा action taken on the root causes, यानी कि root cause पर एक्शन लेते हैं टू प्रिवेंट द रिकरेंस। तो इसमें दो चीजें होना बहुत जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि root cause पर अगर आप एक्शन नहीं ले रहे हैं तो corrective action नहीं होता है। अक्सर हमारे प्रोग्राम में जब हम अपने पार्टिसिपेंट से बात करते हैं और पूछते हैं corrective action क्या होता है, तो बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स ऐसा जवाब देते हैं कि जो डिफेक्ट आया उस पर अगर हमने एक्शन ले लिया या जो हमने इमीडिएट एक्शन ले लिया उसे कहेंगे हम corrective action. ये गलत जवाब होता है। तो इमीडिएट एक्शन नहीं, आपका एक्शन इमीडिएट भी हो सकता है, तो टाइम भी लग सकता है, लेकिन एक्शन आपका root cause पर होना चाहिए, ठीक है ना। तो अगर आपने root cause को डीप डाइव करके आइडेंटिफाई किया और उस पर आपने एक्शन लिया तो प्रिवेंट द रिकरेंस या रीअकरेंस, यानी कि प्रॉब्लम दोबारा हो ही नहीं। और इसको नहीं होने के लिए चाहे आप पोकायो कर रहे हैं, सिस्टम बदलाव कर रहे हैं, वगैरह वगैरह जो भी कर रहे हैं, root cause पर एक्शन लेते हुए याद रखिएगा root cause आइडेंटिफाई होना जरूरी है, सिम्टम पर एक्शन नहीं लेंगे, ठीक है, तो हो जाएगा वो corrective action. अब अगर बात करते हैं Preventive Action की, तो Preventive Action क्या हो जाएगा? Preventive Action मेरा हो जाएगा, यहां पर देखिए क्या डिफरेंस है, यहां पर जो डेफिनेशन आ गया potential causes of failure to prevent the occurrence, है ना। वहाँ था हमारा क्या था, root cause था, और यहाँ पर आ गया हमारा potential causes of failure. Problem आ गया, प्रॉब्लम आ गया, उसके हम जड़ तक गए, root cause को ढूंढा, root cause पे एक्शन लिया, हो गया corrective action का, ठीक है। Preventive action हो गया, ये हमारा एडवांस में होगा, पहले ही होगा, प्रोएक्टिवली होगा। तो कब करेंगे? जैसे कि हम एफएमई करते हैं, है कि नहीं? एफएमई जब करते हैं, failure modes and effect analysis, तो प्रोडक्ट का तो डेवलपमेंट अभी चल ही रहा है, मैन्युफैक्चरिंग अभी शुरू ही नहीं हुई है। उस समय में जो हम प्रोएक्टिवली जो एक्शन लेते हैं, ठीक है ना, वो क्या हो जाएगा, प्रिवेंटिव एक्शन कहलाएगा। बारिश आने वाली है, मम्मी पहले से बच्चों को बोलती है कि रेनकोट पहन के जाओ, छतरी लेके जाओ, ताकि भीगोगे नहीं, भीगोगे नहीं तो तबीयत खराब नहीं होगी। ये क्या है एक तरीके से पोटेंशियल कॉजेस ऑफ जो फेलियर है उस पर आप प्रोएक्टिवली एक्शन ले रहे हैं, ये हो जाएगा मेरा प्रिवेंटिव एक्शन, ठीक है ना। तो पोटेंशियल कॉजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत तरीके होते हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग कर सकते हैं, फिशबोन डायग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं, एफएमए कर सकते हैं, ठीक है ना। पोटेंशियल यानी कि सारे संभावित कारणों को हमने आइडेंटिफाई किया और उस पर हमने एक्शन लिया टू प्रिवेंट अकरेंस, यानी कि वहाँ पर था रीअकरेंस। याद रखिएगा आपका capa में से जो सी ए है, का, का में होता है रीअकरेंस, यानी कि दोबारा होने से रोकने के लिए आप एक्शन ले रहे हैं, जबकि पा में प्रिवेंटिव एक्शन जो हम अभी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, इसमें अकरेंस ही रोकने के लिए, यानी कि पहले केस में हो ही नहीं, उसके लिए जो हम एक्शन लेते हैं उसे कहते हैं हम प्रिवेंटिव एक्शन, ठीक है। तो ये हो गया का और पा, corrective action हो गया action taken on the root causes to prevent recurrence, और प्रिवेंटिव एक्शन हो जाएगा action taken on the potential causes of failure, संभावित कारणों को आइडेंटिफाई करके उस पर एक्शन लेना टू प्रिवेंट द अकरेंस, ठीक है ना। ये हमारा इंपॉर्टेंट डिफरेंस हो गया का और पा का। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जब हम लोग capa की बात करते हैं तो याद रखिएगा कि जो प्रॉब्लम्स हमारी आती हैं, टिपिकली हमारी जो प्रॉब्लम्स रहेगी वो प्रॉब्लम्स रहेगी हमारे सिक्स एम में। सिक्स एम में क्या क्या हो जाएगा? सिक्स एम में मेरा आएगा man, machine, material, method, measurement, mother nature या एनवायरनमेंट। एम मिलाने के लिए हम मदर नेचर लिख देते हैं। तो ये छह एम जो है आपका जो root cause निकलता है इसी सिक्स एम में से किसी न किसी एक एम में होगा या कॉम्बिनेशन में होगा। हो सकता है कि मैन पावर जो आपका अनस्किल्ड था या मशीन ब्रेकडाउन में चला गया, मशीन में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, मटेरियल आपका सही नहीं था, इसमें केमिकल कॉम्पोजिशन में प्रॉब्लम था, गलत मटेरियल आपने सिलेक्शन कर लिया है, मेथड आपने डिफाइन किया नहीं था, मेथड आपने फॉलो नहीं किया, वगैरह वगैरह। ऐसे कुछ प्रॉब्लम आपके निकल के आएँगी और अगर root cause निकल के आया आपने उस पर एक्शन लिया तो हो जाएगा corrective action. याद रखिएगा जब हम लोग root cause एनालिसिस करते हैं, capa करते हैं, टिपिकली कस्टमर कंप्लेंट आने के बाद में या इंटरनल रिजेक्शन आने के बाद में, तो बहुत बार क्या होता है, बहुत सारे लोगों के दिमाग में रहता है कि ऑपरेटर का नेग्लिजेंसी या इंस्पेक्टर का नेग्लिजेंसी दिखाना है, ठीक है ना। इस तरीके से root cause एनालिसिस कभी मत कीजिएगा, ये बहुत ही पुराना ट्रेडिशनल तरीका हो गया है, आजकल काम नहीं करता है, ठीक है ना। सिस्टमैटिक root cause ढूंढना है, root cause एनालिसिस ठीक तरीके से होना चाहिए, नहीं तो कस्टमर भी आपको डंडे मारेगा, कस्टमर आपका एक्सेप्ट नहीं करेगा फर्जीवाड़ा, ठीक है ना। वो सब बंद हो गया है। तो ढंग से root cause निकालिएगा और root cause होता है आपका सिस्टम पर अटैक करना चाहिए, प्रोसेस पर अटैक करना चाहिए, इंडिविजुअल पे नहीं। अगर आप बोलते हैं कि मेरा ऑपरेटर नेग्लिजेंस था, तो क्यों भैया आपने उस तरह के बंदे को आपने लगाया लाइन पे? क्या आपने उसका स्किल क्राइटेरिया डिफाइन किया था, कॉम्पिटेंस क्राइटेरिया डिफाइन किया था, उसका आपने इंडक्शन प्रोग्राम करवाया था, इंडक्शन था उसका सही तरीके से, और आपने ट्रेनिंग के रिक्वायरमेंट आइडेंटिफाई किए थे, सही तरीके से बंदा ट्रेंड था, तो फिर आप अनस्किल्ड क्यों बोल रहे हो, ऑपरेटर नेग्लिजेंसी क्यों बोल रहे हो, ठीक है ना। यानी कि सिस्टम में क्या खामी थी, प्रोसेस में क्या खामियां थी, उसको आइडेंटिफाई करके उस पर एक्शन आपको लेना है आपके root cause एनालिसिस में, है ना। सिम्टम्स वगैरह नहीं लेना है, या ऑपरेटर का नेग्लिजेंसी या इंस्पेक्टर का नेग्लिजेंसी, इस तरह का सिस्टम नहीं आइडेंटिफाई करना है। ये बहुत ही खराब टेक्निक होता है root cause एनालिसिस करने का, ठीक है। तो सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम है उसको बदलाव कीजिए, नया एसओपी बनाइए, वर्क इंस्ट्रक्शन बनाइए, लोगों को ट्रेनिंग दीजिए, एफएमए में चेंज कीजिए, कंट्रोल प्लान में चेंज कीजिए, है ना। तो सिस्टम में इंपैक्ट होना चाहिए। अगर सिस्टम में इंपैक्ट नहीं हो रहा है, कोई ना कोई सिस्टम के डॉक्यूमेंट आप अगर बदल नहीं रहे हैं, रिवाइज नहीं कर रहे हैं, नया क्रिएट नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब आपका root cause एनालिसिस सही नहीं है। इन्वायरमेंट में बहुत जगह में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। काफी बार हमको लगता है कि इन्वायरमेंट क्या हो सकता है, स्पेशली अगर मैन्युफैक्चरिंग सिनेरियो में अगर बात करता हूं तो इन्वायरमेंट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जैसा कि लक्स लेवल हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, डस्ट लेवल हो गया। अगर सही नहीं रहेगा तो क्या होगा, काम करने में दिक्कत होगी। आप सर्विस इंडस्ट्री की बात कर लीजिए, कोई बंदा अगर टाइपिस्ट टाइप कर रहा है, ह्यूमिडिटी बहुत हाई है, बहुत तेज गर्मी लग रही है या बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, क्या वो सही तरीके से टाइप कर पाएगा, है ना। चेक बना रहा है, कोई डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग कर रहा है, कोई एरर को चेक कर रहा है, क्या वो सही तरीके से परफॉर्म कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। बहुत सारी गलतियां होंगी। तो इन्वायरमेंट, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, चाहे वो सर्विस सेक्टर हो, हर जगह में इंपैक्ट करता है। तो humidity, lux level, noise, vibration वगैरह वगैरह, ये सारे भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो इसको भी छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। तो आपका जो प्रॉब्लम होगा, जैसे मैंने बताया, सिक्स एम में से किसी ना किसी एम में आएगा, इसको आइडेंटिफाई करना और उस पर एक्शन लेना है, आपका corrective action होगा। साथ ही साथ पोटेंशियल कॉज को आइडेंटिफाई करके आपको एक्शन लेना है, वो हो जाएगा आपका प्रिवेंटिव एक्शन। तो अगर capa को समराइज करते हैं तो हम देख सकते हैं कि capa क्या हो जाता है। अगर मैं समरी की बात करता हूं तो corrective action हो जाएगा मेरा रूट कॉजेस पर एक्शन लेना और प्रिवेंट करेंगे हम रीअकरेंस को।
प्रिवेंटिव एक्शन मेरा हो जाएगा पोटेंशियल कॉजेस ऑफ फेलियर को आइडेंटिफाई करना और प्रिवेंट करना अकरेंस को, ये हो जाएगा हमारा capa. अब बात करते हैं paca की, है ना। P A C A, P A C A ये कहां यूज होता है? तो दोस्तों पहले प्रिवेंटिव एक्शन लेना, फिर अगर कुछ फेलियर होती है तो corrective action को इनिशिएट करना, ये अप्रोच काफी जगहों में इस्तेमाल होता है। कहां पर होगा? फॉर एग्जाम्पल आप अगर कोई सिस्टम इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं, जैसे कि quality management system इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं iso 9001, तो स्टैंडर्ड को अगर आप पढ़ेंगे तो स्टैंडर्ड बात करता है paca अप्रोच की, मतलब सिस्टम इंप्लीमेंटेशन करना, उसमें रिस्क बेस्ड थिंकिंग की बात करता है, है ना। अगर आप iso के लेटेस्ट वाले वर्जन, चाहे आप 9001 ले लो, ठीक है ना, 2015, चाहे आप 14001 ले लो, चाहे आप 45001 ले लो, वगैरह वगैरह, यानी कि 2015 वाला वर्जन अगर आप लेते हो, सारे बात करते हैं रिस्क बेस्ड थिंकिंग या रिस्क बेस्ड थिंकिंग अप्रोच की बात करते हैं। तो ये अप्रोच क्या कहता है बेसिकली? ये अप्रोच बोलता है कि जहां पर जितना रिस्क नजर आता है वहां पर आप उस हिसाब से पोटेंशियल को देखते हुए आपको एक्शन प्लान बनाना चाहिए। ये जो है ये प्रिवेंटिव अप्रोच है, यानी कि यहां पर हम लोग क्या करते हैं, सिस्टम बनाते हैं तो पहले प्रिवेंटिव अप्रोच लेते हैं, पहले पा करते हैं, उसके बाद में अगर कुछ फेलियर होता है, कोई नॉन कन्फर्मिटी आती है, तो जो एक्शन लेते हैं होता है का, यानी corrective action. तो यहां पर क्या हो गया, हमने paca इस्तेमाल किया, पहले हमने प्रिवेंटिव एक्शन लिया, पहले हमने रिस्क को आइडेंटिफाई किया, बिजनेस रिस्क को आइडेंटिफाई किया, क्योंकि एफएमई जो करते हैं हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ प्रोडक्ट और प्रोसेस से रिलेवेंट ही रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है ना। पुराने वाले मेथड में यानी कि एआईजी वर्जन 4 में हम आरपीएन निकालते थे, और नए वाले मेथड में यानी कि एआईजी और वीडीए वाले में हम एक्शन प्रायोरिटी निकालते हैं, ठीक है ना। लेकिन रिस्क होता है हमारा, रिस्क के हिसाब से ही प्रायोरिटाइज करते हैं एफएमई में, लेकिन वहां पर सिर्फ तो प्रोडक्ट की बात की जाती है, है ना। वैसे चार तरह के होते हैं एफएमई, आपका सिस्टम एफएमई होता है, मशीनरी एफएमई होता है, उसके बाद में डीएफएमई होता है, डिजाइन एफएमई और पीएफएमई यानी कि प्रोसेस एफएमई है, ठीक है ना। लेकिन अगर मैं प्रोडक्ट की बात करूं तो हमारा प्रोसेस एफएमई सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है। डिजाइन की अगर बात करते हैं तो, तो वहां पर क्या होता है, फोकस हमारा प्रोडक्ट और प्रोसेस ही होता है। लेकिन जब हम quality management system की बात करते हैं iso 9001, तो हमारा फोकस क्या होता है, पूरा बिजनेस रहता है, है ना। बिजनेस, अलग अलग डिपार्टमेंट, अलग अलग फंक्शन। हालांकि स्टैंडर्ड में कहीं पर डिपार्टमेंट की बात नहीं करता है, लेकिन फिर भी जो प्रोसेस अप्रोच है, यानी कि जो प्रोसेसेस हैं, जो फंक्शंस हैं, वहां पर आपको रिस्क बेस्ड थिंकिंग करना है। हम क्या करते हैं iso में, क्लॉज नंबर 4 में context of the organisation identify करते हैं, इंटरेस्टेड पार्टीज आइडेंटिफाई करते हैं, और फिर क्लॉज 6 में जाके उससे पर्टेनिंग हम लोग रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं, रिस्क असेसमेंट करते हैं। स्टैंडर्ड बोलता है ना कि मेथड्स आइडेंटिफाई करो, क्राइटेरिया आइडेंटिफाई करो और रिस्क को असेस करो, ठीक है ना। तो वो बेसिकली प्रिवेंटिव अप्रोच है। और उसके बाद में जहां पर रिस्क ज्यादा नजर आता है, एक्शन लो, प्रिवेंटिव अप्रोच हो गया। फिर अगर कहीं फेलियर हो गई तो root cause ढूंढो, उस पर एक्शन लो, क्या हो जाएगा, corrective action हो जाएगा। यानी कि quality management system हमारा paca सिस्टम इस्तेमाल होता है। या कहीं पर कुछ और अगर आप सिस्टम बना रहे हैं, सिस्टम इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं, कोई डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो वहां पर हम पहले प्रिवेंटिव का फोकस करते हैं। जैसे कि अच्छे सप्लायर का असेसमेंट करना, सप्लायर का सिलेक्शन करना, वो क्या हो जाएगा, वो अप्रोच हो जाएगा प्रिवेंटिव अप्रोच। तो पहले आपने प्रिवेंशन किया, फिर अगर सप्लायर के यहां से कुछ फेलियर आती है तो हम क्या करेंगे, corrective action लेंगे, हो जाएगा हमारा का, है ना। तो वहां पर भी हमने paca इस्तेमाल किया, ठीक है। तो ये हो गया अंतर हमारा capa और paca में। आशा करता हूं कि आपको दोनों फंडे क्लियर हो गए होंगे, paca और capa का। क्या आपको समझ में आया कमेंट में लिख के बताएं। कुछ अगर लगा कि आपको हमने मिस किया है तो वो भी हमें लिख के बताएं। और हाँ दोस्तों, अपने कैरियर को आगे बढ़ाने के लिए हमारे Online training कम सर्टिफिकेशन प्रोग्राम का बेनिफिट जरूर उठाएं। हमारे ऐप को, यानी कि Quality Hub India के ऐप को Google Playstore से, एप्पल के स्टोर से डाउनलोड करके आप courses को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। courses हिंदी में और इंग्लिश में अवेलेबल हैं, ढेरों courses हैं। घर बैठे आप सीख के सर्टिफाइड होके अपने करियर को नई ऊंचाई पे लेके जा सकते हैं। और किसी भी तरह के ट्रेनिंग consultancy की अगर रिक्वायरमेंट है, प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन करना आपके यहाँ पर, कोई भी सिस्टम सर्टिफिकेशन करवाना है, तो Quality Hub India आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। आप हमें कॉन्टैक्ट करें, हमारे कंसल्टेंट आपके यहाँ पर आके आपके ऑब्जेक्टिव, आपके विजन को अचीव करने में आपको मदद करेंगे। नमस्कार।